Good morning students, Pareek Classes में आपका स्वागत है। Geography as a subject कक्षा 11 का ये पाठ्य है। इसके अंतर्गत भूगोल एक विषय के रूप में, इस विषय के अं-, इस प्रकरण में हम ये जानेंगे कि हमें भूगोल क्यों पढ़ना चाहिए। वाई वी स्टडी Geography, भूगोल है क्या, व्हाट इज़ Geography, इन सब कंसेप्ट को हम इस टॉपिक के अंतर्गत पढ़ेंगे। इसमें सर्वप्रथम ये बात आती है कि एट द फर्स्ट ज्योग्राफर जिनका नाम है इरेटोस्थनीज, ये ग्रीक के रहने वाले थे, यूनान के रहने वाले थे। इन्होंने सबसे पहले भूगोल शब्द का प्रयोग किया 276 194 ईसा पूर्व, बिफोर क्राइस्ट। भूगोल ग्रीक भाषा के दो शब्दों से मिलकर बना है, जियो एंड ग्राफी। जियो यानी पृथ्वी और ग्राफी यानी वर्णन। भूगोल का सामान्य अर्थ देखा जाए तो यह है पृथ्वी का वर्णन। भूगोल क्या है? पृथ्वी का वर्णन करने वाला विषय है। भूगोल मानव के निवास के रूप में पृथ्वी का वर्णन करता है। भूगोल अन्य विषयों की विषय वस्तु तथा विधि तंत्र से भिन्न है, क्योंकि इसका निकटतम संबंध किससे है? प्राकृतिक और सामाजिक दोनों प्रकार के विज्ञानों से इसका संबंध है। हमें पृथ्वी पर भौतिक और सांस्कृतिक वातावरण में भिन्नता दिखाई देती है, यानी अर्थ पे जो हम देखते हैं फिजिकल एंड कल्चरल एनवायरनमेंट में डिफरेंस देखने को मिलता है और अनेक तत्वों में समानता तथा कई तत्वों में असमानता देखने को मिलती है। काफ़ी ऐसे कंसेप्ट होते हैं जहां हमें सिमिलरिटी देखने को मिलती है और काफ़ी ऐसे कंसेप्ट होते हैं जहां पे इसिमिलरिटी देखने को मिलती है, यानी सिमिलरिटी नहीं होती है। अतएव भूगोल को क्षेत्रीय भिन्नता का अध्ययन मानना तार्किक लगता है। तो so we say that the Geography is the subject, that means a regional diversity subject, यानी क्षेत्रीय भिन्नता का अध्ययन करने वाला लॉजिकल सब्जेक्ट है। भूगोलवेत्ता मात्र धरातल पर जो तथ्य हैं उनकी भिन्नताओं का अध्ययन नहीं करते हैं, अपितु वह इन भिन्नताओं के कारण को जानने का अध्ययन करते हैं। यानी जितने ज्योग्राफर्स हैं वो ये कहते हैं कि जो डाइवर्सिटी देखने को मिलती है हमें अर्थ पर, उस डाइवर्सिटी को केवल स्टडी ही नहीं करते हैं। वाई दिस इज डाइवर्सिटी, ये जो विभिन्नता है वो क्यों है, इसको जानने की भी कोशिश की जाती है। भूगोलवेत्ता तथ्यों की व्याख्या कार्य कारण संबंध के आधार पर करते हैं, यानी जो कोई भी घटना घटित होती है, कोज एंड इफेक्ट्स थ्योरी पे वर्क किया जाता है। कोई भी घटना घटित होती है उसके पीछे क्या कारण है, उन कारणों को जानने का प्रयास किया जाता है।
फिर अगला बिंदु है कि मानव प्रकृति का एक अंगभूत भाग है तथा वह प्रकृति पर अपनी छाप छोड़ता है। यानी ह्यूमन क्या है? नेचर का एक ऐसा पार्ट है जो उससे जुड़ा हुआ है तथा नेचर पे अपना इम्पैक्ट डालता है। मानव ने प्रकृति के साथ समझौते किए, अनुकूलन किया, कहीं अपरावर्तन यानी मॉडिफिकेशन के माध्यम से भी किया। अगर हम कहें कि प्रारंभ में मनुष्य क्या था? प्रकृति के अकॉर्डिंग चलता था, जिसे प्रकृतिवाद के रूप में जाना जाता है। फिर उसने प्रकृति में मॉडिफिकेशन करना शुरू किया, इसमें जिसे हम संभववाद के रूप में मानते हैं। अब बात आती है कि भौतिक वातावरण और मानव के मध्य अन्योन क्रिया समय अनुसार परिवर्तित होती रही। अन्योन क्रिया मतलब इंटर रिलेशनशिप, यानी ह्यूमन और नेचर के बीच में जो इंटर रिलेशन रिलेशनशिप है वो अकॉर्डिंग टू टाइम चेंजेस होती रही। और साथ ही कहें कि इस का प्रकृति और मानव दोनों पर प्रभाव देखने को मिलता है। ये चेंजेस में जो मेन रोल है वो टेक्नोलॉजी का है। टेक्नोलॉजी और जो हमारे संचार के साधन हैं, यानी तकनीकी और संचार के साधन, साधनों के माध्यम से ये परिवर्तन हुआ। और अगर हम कहें कि परिवहन के साधनों में भी, ने भी इसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। फिर बाद में बात आती है कि भूगोल एक वैज्ञानिक विषय के रूप में है। भूगोल को एक साइंटिफिक सब्जेक्ट क्यों माना जाता है, इसके पीछे जो लॉजिक है, फर्स्ट, कुछ प्रश्न धरातल पर पाए जाने वाले प्राकृतिक और सांस्कृतिक विशेषताओं के प्रतिरूप की पहचान से जुड़े हैं। यानी जब हम ज्योग्राफी जब स्टडी करते हैं तो इसके अंतर्गत कुछ जो क्वेश्चंस है, जो यहाँ की फिजिकल और कल्चरल डाइवर्सिटी जो है, इसकी कैरेक्टरिस्टिक है, इससे रिलेटेड हैं। ये प्रश्न होते हैं क्या वाले प्रश्न, क्या यानी व्हाट. दूसरे जो टाइप्स के क्वेश्चन हैं जिसमें भौतिक सांस्कृतिक तत्वों के वितरण से संबंधित होते हैं, यानी उनका जो फिजिकल और कल्चरल जो एलिमेंट्स है उनका डिस्ट्रीब्यूशन से उससे रिलेटेड प्रश्न होते हैं। ये रिलेटेड होते हैं वेयर यानी कहाँ वाले प्रश्न। और तीसरे हैं कि जो व्याख्या तथा तत्वों के तथ्यों के मध्य कार्य कारण संबंध जोड़ते हैं, ये वाई से रिलेटेड होते हैं क्यों, यानी कोई भी घटना घटित क्यों होती है उससे संबंधित जुड़े हुए प्रश्न। भूगोल एक समाकलन विषय के रूप में, geography as a integrating discipline, भूगोल एक संश्लेषणात्मक विषय है, यानी ज्योग्राफी क्या है, geography as a synthesis subject, यानी इसमें किसी भी क्षेत्र की व्याख्या की जाती है, संश्लेषण किया जाता है, उसका विश्लेषण किया जाता है। साथ ही इसमें यह बताया जाता है कि प्राकृतिक और सामाजिक सभी विषयों का जो एक मूल उद्देश्य है वो यथार्थता को ज्ञात करना है। यथार्थता यानी प्रेजेंट टाइम क्या है उसको ज्ञात करना है और उसके आधार पे जो तथ्य जुड़े हुए हैं, जो फैक्ट्स जुड़े हुए हैं, उनकी स्टडी करना और उनमें साहचर्य को बोधगम्य बनाना, यानी उनमें इंटर रिलेशनशिप को अंडरस्टैंडिंग लेवल का बनाना। फिर उसके बाद में भूगोल भौतिक और प्राकृतिक विज्ञान, भौतिक भूगोल एवं प्राकृतिक विज्ञान। भौतिक भूगोल की सभी शाखाएँ प्राकृतिक विज्ञान की अंतरापृष्ठ है, यानी भौतिक भूगोल की जितनी भी शाखाएँ हैं वो प्राकृतिक विज्ञान से जुड़ी हुई है। साथ ही भौतिक एवं सामाजिक विज्ञान, यानी प्रत्येक सामाजिक विज्ञान का भूगोल की एक शाखा से अंतरापृष्ठ है, यानी इंटरफेस जुड़ा हुआ है। Geography के जितने भी जो समाज प्राकृतिक विज्ञान, वे विज्ञान जो साइंस से जुड़े हुए हैं, जिसमें जीव विज्ञान, मृदा विज्ञान, गणित, ये सब चीज़ें आती हैं। और सामाजिक विज्ञान वे विज्ञान जो मानव की सभ्यता से जुड़े हुए हैं, जिसमें इतिहास, राजनीति विज्ञान, अर्थशास्त्र, अन्य विषय आते हैं। प्रत्येक विषय का एक दर्शन होता है, यानी कोई भी सब्जेक्ट हो उसकी एक फिलोसॉफी होती है जो उस विषय के लिए मूल आधार होता है, जो उसका बेस होता है, जिसके बेस पे उस सब्जेक्ट की पहचान होती है। दर्शन किसी विषय को जड़ प्रदान करता है और उसके क्रम से विकास में स्पष्ट ऐतिहासिक भूमिका प्रस्तुत करता है। यानी जो दर्शन होती है, जो फिलोसॉफी वो क्या करती है, किसी भी विषय को बेस प्रदान करती है जिसके बेस पे उसका डेवलपमेंट होता है। फिर इसके बाद में भूगोल के जो क्षेत्र की बात आती है, जैसा कि आप इस वीडियो के पिक्चर्स में देख सकते हैं, हिंदी और इंग्लिश मीडियम दोनों में ये दिया हुआ है। भूगोल का क्षेत्र व्यापक है। इसके अंतर्गत जैसे वनस्पति विज्ञान तो पादप भूगोल का अध्ययन किया जाएगा। जल विज्ञान जो प्राकृतिक विज्ञान का विषय है, लेकिन भूगोल में समुद्र विज्ञान और इसी के साथ ही इतिहास, इतिहास, इतिहास को ऐतिहासिक भूगोल के रूप में, राजनीति विज्ञान को राजनीतिक भूगोल के रूप में अध्ययन किया जाता है। भूगोल की शाखाएं, Geography की जो ब्रांचेज हैं उसको मेनली टू पार्ट में डिवाइड किया गया है, दो भागों में बांटा गया है। पहली है विषय वस्तुगत शाखा, विषय वस्तुगत शाखा या क्रमबद्ध शाखा, क्रमबद्ध यानी जिसको हम कहते हैं सिस्टमेटिक। दूसरा है प्रादेशिक उपागम। क्रमबद्ध शाखा, इस शाखा के जो प्रवर्तक है अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट को बताया गया है और प्रादेशिक शाखा का प्रवर्तक कार्ल रिटर को बताया गया है। हम्बोल्ट ने 1769 से 1859 के बीच में वर्क किया था और कार्ल रिटर ने 1779 से 1859 के बीच में वर्क किया था। विषय वस्तुगत क्रमबद्ध उपागम, विषय वस्तुगत उपागम तथ्यों को एक पूरे विश्व के रूप में अध्ययन करता है और प्रादेशिक उपागम क्या कर रहा है, तथ्यों का जो अध्ययन किया जा रहा है उसे प्रदेशों में बांट के उसको अध्ययन करता है। अब विषय वस्तुगत उपागम की जो शाखाएँ हैं वो है भौतिक भूगोल, फिजिकल Geography, सेकंड है ह्यूमन Geography, मानव भूगोल, थर्ड है जीव भूगोल, बायोज्योग्राफी, भौतिक भूगोल। भौतिक भूगोल को फिर सब ब्रांचेज में बांटा गया है। पहला है भू आकृतिक विज्ञान, फिर है उसके बाद जलवायु, जल विज्ञान, मृदा विज्ञान, ये सब इसके अंतर्गत आती है। और मानव भूगोल में मानव सामाजिक भूगोल, जनसंख्या, आर्थिक, ऐतिहासिक और राजनीतिक भूगोल को इसमें शामिल किया गया। जीव भूगोल में जीव भूगोल इन सबको शामिल किया गया। प्रादेशिक उपागम के अंतर्गत क्षेत्रीय प्रादेशिक अध्ययन को शामिल किया गया है, ग्रामीण इलाका नियोजन को शामिल किया गया है, प्रादेशिक विकास को शामिल किया गया है और प्रादेशिक विवेचन और विश्लेषण को शामिल किया गया है। इसी के साथ ही अगर हम कहें तो भूगोल का जो वर्तमान समय का जो अध्ययन है उनको स्पेशली टू पार्ट में डिवाइड किया गया है, दर्शन और विधि तंत्र। दर्शन में भौगोलिक चिंतन और भूमि और मानव अंत प्रक्रिया, मानव परिस्थिति को शामिल किया गया है और विधि तंत्र तथा तकनीकी में सामान्य एवं संगणक आधारित मानचित्रण, परिमाणात्मक तकनीकी, सांख्यिकी तकनीकी, फिर उसके बाद सर्वे सर्वेक्षण विधि और भू सूचना तकनीकी जिसमें जीआईएस और जीपीएस को शामिल किया गया। अब बात आती है कि भूगोल का महत्व, भौतिक भूगोल और इसका महत्व। भौतिक भूगोल और इसका महत्व प्राचीन समय से था और वर्तमान में विशेष महत्व है, क्योंकि इसके माध्यम से हमें ये पता चलता है कि विभिन्न संसाधनों की जानकारी होती है, साथ ही प्राकृतिक संसाधनों का मूल्यांकन और इसका प्रबंधन हम सीखते हैं। तो भूगोल विषय के माध्यम से जो इसका मुख्य है उद्देश्य, इस उद्देश्य की पूर्ति हेतु भौतिक पर्यावरण और मानव के अंतर संबंधों को समझना आवश्यक है और तकनीकी की सहायता से हम संसाधनों का जो उपयोग बढ़ रहा है उस उपयोग को हम इस प्रकार करें ताकि पर्यावरण को विनाश, पर्यावरण को नुकसान न पहुंचे। इसी के साथ अपना ये प्रकरण समाप्त होता है। Thank.